टॉप थ्री बेस्ट गेमिंग स्मार्टफून अडर 35,000 तो यार आज मैं आपको टॉप थ्री नहीं टॉप फाइब गेमिंग स्मार्टफून गदाऊंगो जो क्या 35,000 के वरी रेजमें ले सकते हो बात करते हैं सी दाना बॉफ फाइब की नम्बॉ फाइब की बात करो उपसंद आये प्लस मैं आपको बता देना चाता हूं कि आपको फाइब की स्मार्टफून Mkelijk जाता प्लस इसके डिस्प्ले खॉल्टी मैं पर मेंदातीश। झायद का Тут इंक डिस्प्ले क्ति आुट Miss творit सभी नाफ आप नॉर्मली एजली रख सकते हो इसमें आपको सूपर एमुलेट डिस्प्ले मिल जाते है जो कि 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलती है जो कि आपको ग्रीला ग्लास 5 की प्रटैक्शन के साथ देखने को मिलेगा और प्रेधी शाष्टन की बात को आपको आप एक्सल के आपको सेल्फी देखने को मिल जाएगी सेल्फी में भी आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो 30 fps बठी गया आपको 4500 ms की बैटरी देखने को मिल जाते है 25 वोड का आपको फास्ट चार्जर मिल जाएगा प्लस आई पी 67 वाटर एंडर्स रेटिंग देखने को मिल जाते हैं मतलब आपका जो स्मार्टफून होगा वो वाटर पूफ होगा आप एक मीटर तक इसको पानी में डिप करके रख सकते हो आधी गंडे तक आपका फून बिल्कुल भी खराब नहीं होने वाला तो यहार में स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये सामसिंग लैक्सी एफ फिफिटी टू के फून नया लौंच हुआ है प्लस बहुत ही ज आपके लिए पॉफट डील हो जकता अगर आपने अभी तक नहीं चैगूड किया था एक पर आप चैगूड कर लेना लिंक वगारा मैंने प्रवाइड किया आपको डिस्क्रिप्शिं बॉक्स में देखने को मिल जागा तो एक पर आप चैगूड जरूर करना सैमसंग लैक इसका जो डिजाइन है जैसके जो कलर जाता है यह वह आपको इतने अपर नहीं देखने को मिलते हैं तो दैट स्कार में इसको नमबर फॉर पर रखा लेकिन अगर मैं स्पैसिविकेशन के कारिंग देखो तो यार यह स्मार्टफून बहुत ही ज्यादा तगड़ा आपको 5G smartphone देखने को मिल जाता है प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये चार वेरेट में देखने को मिलता है जो 6GB वेरेट है वो आपको 35,000 के बजल तक देखने को मिल जाता है दो कलर में देखने को मिलता है अगर आपको ये कलर पसंद आते हैं तो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो, आपको Snapdragon 865 प्रोसेसर देखने को मिल जाते हो, जो कि बहुत ही जगधा तगड़ा है, भी अगर आपने हार्ड कोर गीमिंग करनी है, आप इजिली नॉर्मली कर सकते हो, 7 nanometer technology के साथ बेज़ आपको Super AMOLED डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि 90 refresh rate के साथ देखने को मिलते है, आपको Gorilla Glass 5P protection भी देखने को मिल जाती है, आपको Core Camera Setup मिल जाएगा, जिस पर आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो, आपको Dual Selfie देखने को मिल जाती है, प्राइज मैंने आपको पहले भी बिता दिया, जो 6GB वेडियो वो यार आपको 35,000 के बज़ड में अप्राक्स देखने को मिल जाता है, अगर आपने 12GB तक भी जाना है, तो भी आप जा सकते हो, लेकिन उसका प्राइज इंक्रीज हो जाएगा, मैंने बता दिया, आपको Realme X50 Pro के, तो भी अगर आपको Realme लवरो, आपके लिए ये स्मार्टफून परफेक्ट डील हो जेगा, अगर आपका पज़ड 35,000 है, 35,000 पहले बोलने लगा था, अगर आपका बज़ड 35,000 है, तो आपके लिए ये परफेक्ट डील हो सकते है, Realme X50 Pro आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो, आगे बात करते हैं, नमबो थ्री की, नमबो थ्री की बात करूए, नमबो थ्री पर यार मैंने रखा आइफून SE को, तो सबसे पहले मैं बता दो भी, अगर आपका बज़ड 35,000 है, 35,000 के बज़ड वेच में आपको 128GB स्टोरे के साथ ये स्मार्टफून देखने को मिल जाता है, तो भाई अगर आप एपल लवर हो, तो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इस स्मार्टफून में एक मानिस पाइंट देखने को मिलता है, मानिस पाइंट सिर्फिस की बैटरी है, तो भाई अगर आप गेमिंग करोगी, या मल्टी टास्किंग करोगी, जा अगर आप वीडियो शूट करते हो, फोटो शूट करते हो, तो इसकी जो बैटरी है, वो बहुत ही जल्दी कम हो जाती है, लेकिन इसका पुर्सासर तगड़ा है, जो कि आपको ए थोरी बान एक जिपसार के साथ देखने को मिलता है, तो भाई अगर आपने गेमिंग करने हैं, आप इजली नॉबली कर सकते हैं, आपको IP67 Water and Dust Resistant Rating मिल जाती है, तो waterproof smartphone अगर पानीवगारा गिर भी जाता है, तो कोई भी problem इशू आपको नहीं आने बाला, ये तीन वेर्ड में देखने को मिलता है, 3GB RAM के साथ देखने को मिलता है, अगर आपने iPhone SE की और जाना है, आपने minimum 128GB स्टोरेज की और जाना ही जाना है, जो कि आपके long time बिड़ काम आजेगा, तो that's why मैं आपको कहा रहा हूं तो, आगे बात करते हैं, तो अभी मैंने आपको iPhone SE के बारे में तो बता दिया, आगे बात करते हैं, नमबर टू की, बात करूँ नमबर टू की बात करूँ नमबर टू पर यार मैंने रखाया MI10T को, तो सबसे पहले पर मैं आपको पता देना चाहता हूं कि आपको 5G smartphone देखने को मिल जाता है, यह दो बेट में देखने को मलता है, 6GP RAM के साथ, एंड 8GP RAM के साथ, आपको पुरसासर बहुत ही जादा तगड़ा मिल जाता है, जो कि Snapdragon 865 देखने को मिल जाता है, जो कि 7nm टेखने के साथ बेज जाता है, तो भी अगर आपने हार्ड कोर गीमिंग कर नहीं है, अब अगर इस स्मार्टफून के और जाते हो, जो कि आपको पूरा लोडड़ जाता है, मतलब अगर आपने गीमिंग भी कर नहीं है, एक एमरी के अगर आपने स्मार्टफून चाहिए, अगर आपको मैटर करते हैं, आप सभी के लिए पॉफर्टीट हो सकता है, MI10D, आप जा सकते हो इस स्मार्टफून के, आप उसके और जा सकते हो, जो स्मार्टफून आपको 5G देखनी को मिलेगा, एंड इसके कलर अब बहुत प्यार है, लेकिन और अरज कलर में यह ज़्यादा सूद करता है, तो भी अगर आपको एक लाइव इसलिम जाप फून चाहिए, अगर मैं आपकी जगा होता, मैं जाता है, सामसिंग ग्लाक्सी एक फिफिटी टू के, सबसे पहले वो निया लाउंच ओर, उसके गल उसका डिजाइन लुकर बहुत बहुत प्यारा है, सूपर एमलेट डिस्प्ले में जादिया, बहुत बढ़ाईटरी लाप के लाप मिल जाएँ, प्लस बोर जो प्राइवेसी शिस्टम होता, सामसिंग के फून का वो बहुत ज़्यादा अपर होता है आपको बाटरपू स्मार्टफून देखनी को मिल जाता है, तो अगर आपने जाना है आप जा सकते हो लिंक वगरा मैंने प्रवाइड किया और लेकिन अगर आपने IQ 003 के हो जाना है बहुत तगड़ा है अगर आपने MI10T के हो जाना है वो स्मार्टफोन भी मतलब कर लोक डिजाइन वाइस भी वह पहुत ही ज्यादा सही है तो आप देख लिए जो भी आपको सही लगता है आप लेसे लिए अगर मैं आपकी जगा होता है मैं जाथा Samsung Galaxy A52 किया तो यार अभी मेरी वीडियो यह ही पर हो जाती है अखात हम अगर आपको मेरी बिच रहे है आपको लिए वीडियो को लाइक करना कमेंट करना शेक करना दो प्रस leash में आपको लिए झाप है करना कि अभी one रहे है, यह हो जो ए रहे है थांकी अष भी करना का पकितले हैंट करने भी अब्सका दो आपको है आपको ऑच रहे हैं इाफ्डियों वितलो ऑढकीलों तो अपके करना है म Redeしょう अम्पाँ करना दो आफके करना दोर मैं प मैं आ